दोस्तों, टॉप गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए indian army rally की अपडेट लेकर आ चुकी हूं। दोस्तों, बहुत बढ़िया मौका जो है वो भारतीय सेना पुडुचेरी के लोगों के लिए लेकर आ चुकी है। आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट्स के लिए भी सुनहरा मौका है। तो चलिए अब डिटेल में बात करते हैं ये जो भारतीय सेना से रैली की अपडेट आई है इसके बारे में। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी जिन पोस्टों के लिए रैली होने जा रही है वो है soldier technical, soldier technical nursing assistant, nursing assistant veterinary, soldier general duty all arms, soldier tradesman all arms, soldier clerk store keeper technical all arms. तो चलिए अब हम बात करते हैं कि रैली होगी कहाँ पे। मैं आपको बता दूं ये जो रिक्रूटमेंट रैली होगी ये Arunai engineering college stadium Tiruvannamalai Tamil Nadu में जो है वो रैली होने जा रही है। अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट की। मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट के लोग जो है इस रैली में भाग ले सकते हैं, क्या एज लिमिट होनी चाहिए, क्या फिजिकल क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट्स चाहिए। और दोस्तों बहुत बढ़िया बात, काफ़ी ज़्यादा यूजर्स के कमेंट्स रहते हैं कि मैम अप्लाई कैसे करना है, रजिस्टर कैसे करना है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप पूरा कि आपको कैसे इस रैली के लिए रजिस्टर करना है। तो कृपया बने रहिए अंत तक इस वीडियो में हमारे साथ। अब बात करते हैं कि रैली में कौन से डिस्ट्रिक्ट के लोग भाग ले सकते हैं। देखिए, जो तमिलनाडु की 11 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इधर मैंने दे रखा है जैसे कुड्डालोर, वेलोर, तिरुपथुर, तो यहाँ जो ये नाम दे रखे हैं यहाँ के लोग जो है इस रैली में भाग ले सकते हैं। और इसके साथ साथ पुडुचेरी डिस्ट्रिक्ट और पुडुचेरी यूटी के लोग जो हैं वो भी भाग ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एज लिमिट की। देखिए, हर पोस्ट के लिए अलग अलग एज लिमिट जो है वो रिक्वायर्ड है। तो इधर मैंने टेबल बना रखा है, जो लोग soldier technical, soldier clerk, soldier technical nursing assistant और सोल्जर ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनकी एज जो seventeen year six months to twenty three years के बीच बीच होनी चाहिए। और जो Soldier General Duty के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनकी सेवनटीन ईयर सिक्स मंथ से ट्वेंटी वन ईयर्स के बीच होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं मिनिमम फिजिकल क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट्स की कि क्या हाइट या वेट होना चाहिए। देखिए, यहाँ पे मैंने टेबुलर फॉर्म बना रखा है। जो लोग Soldier Technical के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनकी हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए, उनका वेट जो है वो 49 केजी और ध्यान दीजिए जो चेस्ट है वो 77 centimetre with 5 centimetre expansion. तो आप इधर वीडियो दो मिनट पॉज करके पूरी डिटेल चेक कर सकते हैं जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करने की सोच रहे हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। देखिए, यहाँ Soldier Technical के लिए आपने प्लस टू पास की हो, यहाँ सब्जेक्ट दे रखे हैं, टोटल में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और फोर्टी परसेंट हर एक सब्जेक्ट में। Soldier Technical Nursing Assistant के लिए भी आपने प्लस टू की है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और इंग्लिश फिफ्टी परसेंट आपके टोटल में होने चाहिए, फोर्टी परसेंट हर एक सब्जेक्ट में। और इधर कुछ और कॉम्बिनेशन भी जो है वो दिया हुआ है। और यदि आप soldier general duty all arms के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आपने टेंथ की हो, टोटल में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स और हर एक सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स। और अगर ऐसे बोर्ड से की है जिसमें ग्रेडिंग सिस्टम है तो इंडिविजुअल सब्जेक्ट में डी ग्रेड और एग्रीगेट मतलब टोटल में सी टू ग्रेड होना चाहिए। और अगर आप सोल्जर ट्रेडमैन ऑल आर्म्स के लिए अप्लाई करने की सोच रहे हैं, आठवीं पास के लिए आपने आठवीं पास की हो, टोटल परसेंटेज की कोई रिक्वायरमेंट ऐसी सेट नहीं है, बट आपके हर एक सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और दसवीं पास के लिए जो है आपने दसवीं पास की हो, एग्रीगेट परसेंटेज की कोई लिमिट नहीं है, बट हर एक सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स होना जरूरी है। और जो लोग soldier clerk, store keeper, technical all arms के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्होंने प्लस टू पास की हो इन एनी स्ट्रीम, 60% आपके एग्रीगेट में और 50% हर एक सब्जेक्ट में होने चाहिए। And securing 50% marks in English and maths, accounts, book keeping in class twelfth is mandatory. आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हाउ टू अप्लाई। मैं आपको डिटेल में पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगी कि आपको कैसे अप्लाई करना है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है Daily Naukri का, उस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने पूरी जो है रैली की जो ये इन्फॉर्मेशन है खुल जाएगी और जैसे ही आप उस इन्फॉर्मेशन को पढ़ लेते हो उसके बाद नीचे इंपॉर्टेंट लिंक्स में से आपको अप्लाई हेयर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप उधर क्लिक करोगे आप join Indian army dot N I C dot in पे पहुंच जाओगे। उधर आपको apply log in link in J C O O R enrolment पे क्लिक करना है। उसके बाद इधर आप स्टेप देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन के बाद कंटिन्यू करिए, फिर फिल करिए डिटेल, सेव करके आप इधर आगे स्टेप्स आगे पढ़ सकते हैं। जैसे ही डैशबोर्ड ओपन होगा click apply on category you are eligible, instructions को ध्यान से पढ़ के कंटिन्यू करिए। उसके बाद इन्फॉर्मेशन फिल करिए या इधर पूरी डिटेल चेक कर लीजिए आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स की अपडेट्स जो है वो फिल करनी है। उसके बाद आपको continue enter marks of all subjects, उसके बाद आपको अपनी इन्फॉर्मेशन की समरी देनी है। उसके बाद आपको सबमिट करके प्रिंट आउट एडमिट कार्ड को है जो वो लेना है। तो ये तो हो गए पूरे डिटेल में सब्जेक्ट्स की आपको कैसे अप्लाई करना है। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की कि क्या भर्ती की प्रक्रिया जो है वो भारतीय सेना फॉलो करने जा रही है। मैं आपको डिटेल में बताऊंगी अभी क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी मैं आपको बताऊंगी इस रैली से रिलेटेड और दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स भी बताऊंगी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों के डाउट्स रहते हैं कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। बट अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे विजिट कर रहे हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। आप जैसे ही सब्सक्राइब कर लोगे आपको आने वाली Sarkari Naukri के अपडेट्स जो हैं वो तुरंत आ जाएंगे। देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर में देखा जाए तो सबसे पहले फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। इसमें आपसे दौड़ लगवाई जाएगी, beam pullups, zigzag balance और नाइन फीट डिच जो है वो करवाया जाएगा। उसके बाद होने वाला है फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। इसमें आपकी हाइट, वेट, चेस्ट वगैरह जो है उन सबकी जो है मेजरमेंट की जाएगी। उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। मेडिकल टेस्ट में दोस्तों आपके शरीर की जांच होनी है, आपका यूरिन, कोलेस्ट्रॉल, शुगर, ये सब चीज़ें चेक होंगी। जो लोग पास कर लेते हैं मेडिकल टेस्ट को उन्हें कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए जाना है जो कि एक रिटन टेस्ट होगा। और इसके बाद बात आती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। अभी आगे पूरी लिस्ट बताऊंगी आपको कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो वेरीफाई होंगे और आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स अपने साथ लेके जाने हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है जरूरी है और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की डेट्स हैं फर्स्ट मार्च से थर्टीएथ मार्च और मैंने आपको पूरे स्टेप्स बता दिए कि आपको कैसे ऑनलाइन रजिस्टर करना है। एडमिट कार्ड कब इशू होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद जो आपका एडमिट कार्ड इशू हो जाएगा। प्राइमरी जो मेडिकल एग्जामिनेशन होना है दोस्तों वो सोलह अप्रैल दो हज़ार बीस से शुरू हो जाएगा, रैली साइट पे ही होगा। और देखिए रैली कब होनी है आपकी, ये जो है भारतीय सेना जो रैली करने जा रही है पंद्रह अप्रैल से पच्चीस अप्रैल और इधर ये वेन्यू दे रखा है। अब आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की। दोस्तों मैं आपको इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स बताती हूँ, बट अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो जल्दी से लाइक कर दें। देखिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो हैं आपको ये डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल और इसके साथ साथ टू अटेस्टेड फोटोकॉपीज लेके जानी है रैली साइट पे। एडमिट कार्ड पर ध्यान रहे, एडमिट कार्ड जो गुड क्वालिटी पेपर पे प्रिंट होना चाहिए और इसका साइज बिल्कुल श्रिंक नहीं होना चाहिए जब आप प्रिंट करोगे। बीस आपको twenty unattested passport size photographs लेके जानी है। एजुकेशन सर्टिफिकेट सारे लेके जाने हैं अपने। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट भी लेके जाना है। दोस्तों रिलीजन सर्टिफिकेट भी बहुत जरूरी है, इसके बिना आपको रैली में भाग लेने नहीं दिया जाएगा।
स्कूल करेक्टर सर्टिफिकेट जो कि आपके प्रिंसिपल या हेडमास्टर किसी ने भी इशू किया हो। करेक्टर सर्टिफिकेट जो है इस पे आपकी फोटोग्राफ होनी चाहिए और within last six month issue होना चाहिए। इसके साथ साथ unmarried certificate, no involvement certificate, मतलब आपका किसी क्रिमिनल केस वगैरह में कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। डिटेल्स ऑफ प्रीवियस रैली, अगर आपने पहले किसी रैली में भाग लिया है तो उसकी डिटेल का एक सर्टिफिकेट जो है वो भी आपको लेके जाना जरूरी है। रिलेशनशिप सर्टिफिकेट, अगर आपकी फैमिली में कोई एक सर्विस मैन है तो उसके साथ आपका क्या रिलेशन है, ये सर्टिफिकेट भी अपने साथ लेके जाएं दोस्तों। एनसीसी सर्टिफिकेट, चाहे वो ए बी सी कोई भी है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, अगर आपने अपने आप को किसी नेशनल इंटरनेशनल किसी भी लेवल पे प्रेजेंट किया है तो अगर आपके उस पास उसका कोई सर्टिफिकेट है तो वो अपने साथ ज़रूर लेके जाएं। एफिडेविट, एफिडेविट जो है वो ड्यूली साइंड होना चाहिए और टेन रुपीज़ के स्टैम्प पेपर के ऊपर। और देखिए इसका परफॉर्मा जो आप Daily Naukri डॉट कॉम का जो नीचे लिंक दिया उस पर जाके ले सकते हैं। Single bank account, PAN card and Aadhaar card, ये फाइनल एनरोलमेंट के टाइम चाहिए होगा। अब कुछ बात करते हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस पे कि रैली में किन बातों का ध्यान रखना है और आपको क्या करना है। देखिए भर्ती प्रक्रिया में जो है समय लग सकता है, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि पर्याप्त मात्रा में खाने की वस्तुएं और पीने का पानी साथ लाएं। आपका अगर प्रवेश पत्र होगा, एडमिट कार्ड, तभी आपको जो रैली में भाग लेने दिया जाएगा। सेना में भर्ती पूरी तरह योग्यता के आधार पर होती है, इसलिए आपको सलाह दी जाती है कि किसी को भी रिश्वत ना दें। रैली में भाग लेने से पहले आपको अपनी एलिजिबिलिटी अच्छे से चेक करनी है। अगर आप किसी भी पॉइंट पे एलिजिबल नहीं हो तो आपको भाग लेने नहीं दिया जाएगा। रिश्वत अगर लेते हो या रिश्वत देना, फर्जी प्रमाण पत्र, कुछ भी अनुसूचित साधनों में लिप्त होना कानूनन अपराध है। अगर आप किसी डॉक्यूमेंट पे ओवर राइटिंग करते हो या कोई फेरबदल करते हो तो वो बिल्कुल डॉक्यूमेंट्स एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। और आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप डिपॉजिट करवाते हो तो सरकारी एजेंसियों द्वारा जो है वेरीफाई किए जाएंगे। तो कृपया ध्यान दो कि कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो फेक नहीं होना चाहिए। रैली के दौरान मृत्यु, चोट, हानि आदि के लिए कोई मुआवजा नहीं मिलेगा। रैली के दौरान किसी भी तरह के ड्रग का सेवन जो है वो बैन है और इसके लिए जो है कमेटी एक बनाई जाएगी और जो कि रैंडम चेक किया जाएगा पूरा। कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग होगी। देखिए दोस्तों, आपको तीन से चार दिनों के लिए रैली स्थल पर उपस्थित होना पड़ सकता है, इसलिए आपको रहने की व्यवस्था स्वयं करनी होगी। रैली स्थल पर जहां पे रैली की साइट है और रिटर्न एग्जामिनेशन के टाइम आपको मोबाइल फ़ोन नहीं लेके जाने दिया जाएगा। देखिए काफ़ी यूजर्स के डाउट्स रहते हैं कि टैटू क्या एक्सेप्टेबल है कि नहीं। मैं आपको बता दूं जो परमानेंट टैटू है केवल हाथ की कोहनी के अंदर और हथेली के पीछे की तरफ ही स्वीकार है। शरीर के किसी अन्य भाग पर अगर आपने टैटू बनवा रखा है तो वो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। उम्मीदवार केवल एक कैटेगरी में आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो है भारतीय सेना की जो रैली होने जा रही है पुडुचेरी में, उसकी पूरी अपडेट। अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए Daily Naukri डॉट कॉम के लिंक पे क्लिक करें, वहां पे जाकर आप डिटेल में इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो और साथ ही ऑनलाइन भी रजिस्टर कर सकते हो। अगर फिर भी कोई डाउट है तो जल्दी से कमेंट करके पूछ लो। और दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम आपके लिए टॉप गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं।